आज हम लाल सिमला मिट्स को उसके सीट्स के हल्प से उगाने वाले हैं प्लांट को उगाने के लिए पहले हमने इसके एक बीच को निकाल कर ट्रांसपेरेंट मिट्टी के एक कंटेनर में छोटा सा गड़ा करके इसमें डाल दिया और उसे सही से मिट्टी से ढखकर थोड़ा सा पानी डाल दिया उसके बाद टाइम लैप्स को रिकॉर्ड करने के लिए हमने अपने कैमरे को सही से सेट अप कर दिया आव आप देख सकते हैं कि इसमें दो दिन तक कोई भी ग्रोध देखने को नहीं मिलती है और तीसरे दिन में ये अंकुरित होने लगता है और साथवे दिन से इसमें लीफ यानी पतिया आने लगती हैं धीमे धीमे से ये और तेजी से ग्रोध होता जाता है इसके जड़ और तना दोनों ही अच्छे से फैलने लगते हैं और 27 दिन से इसकी पत्तिया भी जड़ने लगती हैं और फाइनली 58 दिन के बाद हमारा प्लाइंट इतना वड़ा हो जाता है